पब्लिक टिवी आपकी आवाद फिलाल पुलिस ने मामला दर्ज कर जाज शुरू कर दी है वहीं अभी यूबक की हालत गंभीर बनी हुई है घटना कार थाना छेत के गाउं रसूलपूर गुजर की है इसी थाना छेत के गाउं पहाड माव निवासी गौरब पुतर राजकुमार का रसूलपूर गुजर निवासी स्वाती नामक यूपती से प्रेम पसंग चल रहा है गौरब की मा संतोष के मताबिक 15 दिन पूर गौरब ने स्वाती को किसी और लड़के से बात करते हुए देख लिया था इस से नराज होकर उसने अपने हाथों की नस्थ काट ली थी संतोष के अनुसा स्वाती ने देराथ गौरब को फोन करके बुलाया था स्वाती के बुलाने पर गौरब परीजनों से हाथों पर पट्टी करवाने का बहाना बना कर घर से निकला था स्वाती का फोन सुनकर गौरब उसके गाउं रसूलपोर गुजर चला गिया देरात उन्हें गौरब ने फोन करके बताया कि किसी ने उसे गोली मार दिये सुशनापा का संतोष अपने पती राजकुमार के साथ तक्काल मौके पर पहुची तब तक काट पुलिस भी मौके पर पहुच चुकी थी पुलिस ने घायल गौरब को काट CSC पहुचाया डॉक्टरों ने उसकी हालत गंबीर बताते हुए हायर सेंटर रैफर कर दिया राजकुमार और संतोष घायल गौरब को इलेकर 108 एंबुलेंस दुआरा जिला अस्पताल पहुचे लेकिन गौरब की गंबीर हालत को देखते हुए वहाँ उसे अस्पताल के गेट से ही नीजी एंबुलेंस में डाल का हायर सेंटर ले गए खून से लटपत हालत में गौरब ने बताया कि वह अपनी गलफ्रेंट स्वाती के बुलाने पर उसके गाउं रसूल पो गुजर गया था वहाँ वाइक पर सवाद दो लोग आये इन में से एक यूबग ने तमंचे से उसके सीने में गोली मार दी गौरब के अनुसाद दोनों लोगों ने अपने चेरे पर कपड़े से ढख रखा था इस नियवे किसी को पैचान नहीं पाया फिलाल गौरब की हालत गंभीर बनी हुई है एस विध्यात उदे संकर सिंग ने बताया कि मामला दर्श कर लिया गया है फिलाल अभी यूबग का इलाज चल रहा है परीजनों से पूश्टाश के अधार पर हमला वरो की गिरफतारी के प्रियास किये जा रहे है आपके बेटे को कैसे क्या ममला है लटकी का चक्का है लटकी से क्या करते हुए पूरी बढ़ा बखाओ लटकी कहां की कोन है रसुलपूर की क्या नाम है स्वाथी अच्छा फिर यह आई अब इसने करीबें टेहर बजाओ या दो बजाओ घर को फोन करा वोले मेरे बोली लगी में वहां पड़ा मुरसुलपूर के रास्ते पूरी किसने मारी है यह मुझे क्या पता है अब यह पताया नहीं पताया है पुलिस को सूचना दिया आ